चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैलकुलेट mode करना है हम लोग का। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है। आइए question number thirty one, calculation of mode. देखिए जितना भी ये क्वेश्चन टोटल पूछा जा रहा है, ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है उन सभी विद्यार्थियों के लिए जिनका मैथ है। क्या क्वेश्चन है, वेजेस कितना है, सत्तर तक है टोटल, यानी जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास और पचास से साठ और साठ से सत्तर, यहाँ तक टोटल है। आपको अगर फायदा तनिक भी हो रहा है तो आप इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और दूसरे बच्चों तक भी पहुंचाइए इसको, ताकि उनको भी ये चीज़ फायदा हो। ठीक है, आइए क्वेश्चन में वर्कर्स, एक्चुअली इसको हम लोग क्लास भी मान लेते हैं और इसको आप फ्रीक्वेंसी मान लीजिए, अच्छा रहेगा। ये क्लास फ्रीक्वेंसी क्या है, six nine ten sixteen twelve eight और सेवन, ये टोटल है। एक बार इस क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिए और हमेशा जिंदगी के लिए mode से छुटकारा पा लीजिए, लेकिन एक बार इसको ध्यान से जरूर देखिए। आइए फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें इंपॉर्टेंट चीज क्या देखना है कि फ्रीक्वेंसी के डेटा में सबसे बड़ा संख्या कौन सा है। तो यहाँ पे देखने को आ रहा है सिक्सटीन, यानी यही मेरा क्या हो जाएगा एफ वन और ये हो जाएगा एफ जीरो और ये हो जाएगा एफ टू। बट ध्यान रखेंगे ये वास्तविक में तो सोलह दिख रहा है बड़ा, लेकिन कभी-कभी क्या है ये एक्चुअल में बड़ा होता नहीं है। इंटरनली में इसका देखा जाए तो एक्चुअल में बड़ा होता नहीं है। तो इसके लिए क्या है हम लोग ग्रुपिंग टेबल का सहारा लेते हैं। ग्रुपिंग टेबल से बनाना पड़ता है क्वेश्चन और वहां पे इसका जांच होकर पता चलता है कि एक्चुअल में बड़ा है कौन।
तो खैर हम लोग अभी ग्रुपिंग टेबल का सहारा नहीं ले रहे, हम लोग डायरेक्टली इस चीज को पता कर रहे हैं कि ये 16 ही बड़ा है। ऐसे एक्चुअली में ये सभी डेटा में एक्चुअल 16 ही बड़ा है, बट क्या है कि आपको अगले वैसा क्वेश्चन आएगा वहां पे एक्चुअल में भी उसी तरीके से सब में से डेटा में बड़ा ही दिखेगा, लेकिन एक्चुअल में बड़ा रहेगा नहीं। तो उस चीज को हम पता करने के लिए क्या सहारा ले देंगे, ग्रुपिंग टेबल का। लेकिन यदि हम ग्रुपिंग टेबल ना भी बनाते हैं और डायरेक्टली यदि हम पता करें कि कैसे बड़ा है, तो देखिए इसका दूसरा तरीका है डायरेक्टली पता करने का। आइए इसको जोड़िए, यानी देखिए 16 का आमने और सामने कितना वोटिंग पावर है, यानी 10 और खुद का वोटिंग 16 और फिर 12, टोटल एड कर दीजिए 6 और 2 8 और 3, यानी कितना आ गया 38 आया। और दूसरा कौन हो सकता है बड़ा, तो 12 हो सकता है, तो 12 को लीजिए और इसका आमने सामने तो 16 और खुद का 12 और फिर 8, 8 और 2 10, 16 का 6 हाथ में 1, 2 और 1 3, यानी कितना आ गया इसका 36 और ये आया 38। यानी वैसे तो ये दिख ही रहा है 16 बड़ा, लेकिन अगर इंटरनली भी जांच किए तो ये क्या पता चल रहा है 16 ही सबसे बड़ा है, ये 12 बड़ा नहीं हो सकता है। ठीक है, लेकिन ध्यान रखें यदि 8 के जगह पे 11 हो जाता तो 12 ही सबसे बड़ी संख्या हो जाती है ना। तो ये चीज हम लोग डायरेक्टली सीखे कि कैस, किसको हम बड़ा और छोटा सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, वैसे तो बड़ा और छोटा यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन ऐसे बड़ा और छोटा कर देने से आपका क्वेश्चन सही नहीं बनेगा, ये गलत बन जाएगा। आप इसको जब भी एफ वन मानेंगे तब उसको वास्तविक में देखिए कि वो एक्चुअल में बड़ा है या नहीं। तो उसका दो, दो तरीका है, आप ग्रुपिंग टेबल बनाइए या फिर आप असेसमेंट इस तरीके से भी कर सकते हैं। ठीक है, तो एक्चुअली यहाँ पे ग्रुपिंग टेबल नहीं हम लोग को बनाना है, डायरेक्टली हम लोग को यहाँ पे बनाना है। आइए हम डायरेक्टली बनाकर बताते हैं। यदि आपका रिक्वायरमेंट हो तो नेक्स्ट क्लास में हम ग्रुपिंग टेबल के माध्यम से क्वेश्चन सॉल्व करके बताएंगे। ठीक है, लेकिन जरूर होना चाहिए ये रिक्वायरमेंट, क्योंकि आपका ललक होना चाहिए पढ़ने का। आइए सॉल्व करते हैं। तो यूज ऑफ फार्मूला क्या है, जेड से डिनोटेट करिए, L one F one F zero, two F one F zero F two और मल्टीप्लाई आई होगा। इसको सी से भी डिनोट कर सकते हैं। एक्चुअली दिख नहीं रहा है आपको ना, चलिए दिख गया। सॉल्व करिए, ये फार्मूला हो गया जेड बराबर L one plus F one minus F zero बटा में हो जाएगा two F one minus F zero minus F two multiply, इसको सी से भी डिनोट करेंगे। ठीक है, एल वन बराबर कौन हो जाएगा, देखिए ये एफ वन हो गया, ये एफ जीरो एफ टू, ये आपका mode क्लास हो जाएगा, यानी एल वन और ये एल टू। तो एल वन बराबर कितना हो गया थर्टी और एफ वन बराबर सोलह, एफ जीरो बराबर टेन और टू सोलह टेन और एफ टू बराबर बराबर और सी यानी क्लास डिफरेंस तो कितना है दस का। थर्टी और सोलह को दस माइनस करेंगे सिक्स, सोलह दूना बत्तीस और इसको ऐड करेंगे तो ट्वेंटी टू और दस, थर्टी सिक्सटी माइनस करेंगे इसको टेन और ये बैलेंस कट जाएगा, थर्टी प्लस सिक्स तो कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, ये आंसर हो गया।
तो हम सभी प्रीवियस ईयर 2019 का group A, group B, group C और ग्रुप डी क्वेश्चन सॉल्व किए। नेक्स्ट क्लास में आप क्या चाहते हैं जाइए कमेंट्स बॉक्स में और कमेंट करके हमें बताइए। तब तक के लिए all the best, thank you.